से। Hello friends, welcome back to my channel Job Hunt with Swati. आज मैं आप लोगों के लिए नई जॉब अपॉर्चुनिटी लेकर के आई हूँ। ये अपॉर्चुनिटी आई हुई है इक्विसाइट एक्सपीरियंशियल मार्केटिंग की तरफ से। ये वेरियस पोस्ट के लिए हायरिंग कर रहा है, ठीक है। कुछ फुल टाइम जॉब है और कुछ आपकी internship है, ठीक है। तो आपको जिसमें भी इंटरेस्ट हो आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूँ, इसका जो हायरिंग ऑफिस है that is located at Gurgaon, India, but ये अदर लोकेशंस के लिए भी हायरिंग कर रहा है। और कंपनी के बारे में यदि बात किया जाए तो an Equisite experiential marketing we transform ordinary moments into extraordinary memories, यानी कि ये जो काम करती है ये करती है Event Management का काम, ठीक है। सो, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है because event management वगैरह की फील्ड जो है डे बाय डे ग्रो कर रही है और उसमें काफ़ी ज़्यादा पैसा है। बहुत से लोग फ्रीलांस करते हैं, लेकिन अगर कंपनी से अगर आपको सैलरी अच्छी मिलती है तब तो और भी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, ठीक है। तो सैलरी इसमें काफ़ी अच्छी है, ठीक है। तो चलिए मैं देख बता देती हूँ आपको कि किन किन पोस्ट के लिए ये हायरिंग कर रहा है और किन किन Internships के लिए ये हायरिंग हो रही है, ठीक है। तो ये आपकी Event Management मैनेजर की पोस्ट के लिए हायरिंग हो रही है दिल्ली के लिए, जिसकी सैलरी रेंज आपकी रहने वाली है five to seven L P A, ठीक है। इसमें कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा हुआ है। इसी तरह है Event Management एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है मुंबई के लिए, जिसमें सैलरी आपकी रहने वाली है five lakh to six L P A, five to six L P आपकी सैलरी रहने वाली, इसमें भी कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, राइट। अब जाते हैं जूनियर ऑपरेशंस एसोसिएट, इसमें भी आपका कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, बैक ऑफिस का वर्क ही लग रहा है ये। सो, कम से कम तीन साल का अगर आपका पास एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, because ये बहुत ही बेहतरीन इसकी सैलरी है रहने वाली है। वर्क के accordingly five to seven L P salary आपकी रहने वाली है, जबकि प्रोफाइल कोई बहुत बड़ा नहीं है, जूनियर ऑपरेशंस एसोसिएट की प्रोफाइल है, ठीक है। अगर आपके पास थोड़ा एक्सपीरियंस है, कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस है, तो इसमें आप लगा सकते हो और सेवन एल पी आपकी सैलरी रहने वाली है और दिल्ली लोकेशन के लिए ये हायरिंग हो रही है, तो बहुत ही बेहतरीन पोजीशन है ये भी, ठीक है। इसके अलावा जो लोग नॉन एक्सपीरियंसड हैं, ठीक है, या उनके पास तीन साल से कम एक्सपीरियंस है, या जो आजकल जो नई नई स्किल्स चल रही है मार्केट में, अगर आप उन स्किल्स को सीखना चाहते हो, उनसे रिलेटेड अगर आप स्किल एक्सपीरियंस गेन करना चाहते हो तो बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। अगर आप Paid Internship सर्च कर रहे हो तो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी, because ये यहाँ पे तीन चार तरीके की ये internship लेकर के आया है जो कि फुली पेड है, मात्र दो दो महीने की है और आपको स्टाइपेंड भी यहाँ पे फाइव थाउजेंड पर मंथ मिलने वाला है, ठीक है। और काफ़ी अच्छी Internships है, जैसे कि आपकी है graphic design, ठीक है। तो ये internship इसकी जो लोकेशन रहेगी गुड़गांव रहेगी, फाइव थाउजेंड पर मंथ आपकी स्टाइपेंड रहने वाली है, दो महीने की internship है, तो बहुत ही बेहतरीन मौका है आपके पास, ठीक है।
इसके अलावा क्लाइंट सर्विसिंग की internship है, इसमें भी five thousand per month stipend है और टू मंथ की आपकी internship रहने वाली है। अब बात करें copywriting. copywriting भी बहुत ज़्यादा आजकल डिमांड में है, बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोफाइल है। इसमें भी आपकी दो महीने की internship रहने वाली है और फाइव थाउजेंड पर मंथ आपका इन स्टाइपेंड रहने वाला है। इसके साथ ही इवेंट ऑपरेशंस, ठीक है, तो इवेंट मैनेजर की मैंने आपको दिखाई और event executive, event management executive की दिखाई। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं लेकिन आप इसी फील्ड में जाना चाहते हो तो आपके लिए बेहतरीन मौका है ये। इवेंट ऑपरेशंस की भी यहाँ पे internship है, ठीक है। ये internship भी दो महीने की है और फाइव थाउजेंड पर मंथ आपकी यहाँ पे स्टाइपेंड मिलने वाला है। तो देखिए, चूंकि ये कंपनी ही आपकी इवेंट से रिलेटेड है तो ऐसा भी हो सकता है कि आप पहले दो महीने का यहाँ पे आ, क्या कहते हैं internship ले लो, उसके बाद भी यहाँ पे आप कंटिन्यू कर सकते हो। मतलब मैं ऐसा कोई क्या मतलब ऐसा कुछ लिखा नहीं है, मैं सिर्फ एक आपको ऐसे ही बता रही हूँ, ज़रूरी नहीं क्योंकि यहाँ पे तो जो भी पोस्ट है उसके लिए तो खैर इन्होंने तीन साल का एक्सपीरियंस कम से कम मांगा है। तो फिलहाल internship पर्पज़ से अच्छी अपॉर्चुनिटी है इवेंट ऑपरेशंस की, ठीक है। यहाँ पे आपको सीखने को मिल जाएगा, एक्सपीरियंस मिल जाएगा, प्लस आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा। फिर इसको आप चाहो तो आप एज फ्रीलांसर कर सकते हो, कंपनी में करना चाहते हो कंपनी में कर सकते हो, ठीक है, डिपेंड्स ऑन यू. तो मैं अभी सारी पोस्ट तो मैं ओपन करके आपको नहीं दिखा पाऊंगी, आपको जिसमें भी इंटरेस्ट हो आप ओपन करके उसको चेकआउट कर लेना। मैंने फ़िलहाल जो भी बेसिक डिटेल्स थी वो मैंने आपको दे दी कि इन सारी जो पोस्ट के लिए तीन साल का कम से कम एक्सपीरियंस होना चाहिए और बाकी internship के लिए कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंगली सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो एक internship मैं ओपन करके दिखा देती हूँ, ये आपकी इवेंट ऑपरेशंस, ठीक है। तो ये मैं ओपन करके आपको दिखा देती हूँ, बाकी आप किसी और में अगर इंटरेस्टेड हो तो उसको भी आप चेकआउट कर लेना, ठीक है। तो event operations internship in Gurgaon at Equisite experiential marketing, ठीक है। सो, जैसा मैंने आपको बताया इमीडिएट ज्वाइनिंग होगी इसकी और एक हफ्ते हुए हैं इसको पोस्ट हुए और दो महीने की ड्यूरेशन की आपकी ये internship रहने वाली है। फाइव थाउजेंड पर मंथ आपका स्टाइपेंड रहने वाला है। बारह दिसंबर इसकी लास्ट डेट है, तो अभी भी आपके पास टाइम है, आप अभी भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। So about internship, selected interns day to day responsibilities include will work on M I S in M S Excel, will work on vendor management, working on day to day coordination, working on research, making reports, field research, ठीक है। तो पूरा फुल वर्क आपका रहने वाला है, फील्ड वर्क से लेकर के आपका डेटा एंट्री वगैरह जो भी है एम एस एक्सेल पे करना है वो, ठीक है। और भी जो मतलब इवेंट से रिलेटेड जो भी वर्क रहते हैं वो सब आप यहाँ पे सीख जाओगे। मेकिंग रिपोर्ट्स है, वर्किंग ऑन रिसर्च है, ठीक है, डे टू डे कोऑर्डिनेशन है। तो ये इस पर आप काम कर लेते हो दो महीने तो आपका कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा Eventmanagement का, आपको काम करना आ जाएगा। तो काफ़ी अच्छा मौका है आपके लिए, ठीक है।
Who can apply? Only those candidates can apply who are available for full time in office opportunity, ठीक है। तो इन ऑफिस internship आपकी रहने वाली, this is not work from home. Can start the internship between twenty eighth November and second Jan, ठीक है। तो या तो ट्वेंटी एट्थ नवंबर को स्टार्ट कर सकते हो या मतलब ट्वेंटी एट्थ ट्वेंटी एट्थ नवंबर से लेकर के सेकेंड जैन के बीच में आपको अप्लाई कर सक मतलब आप वर्क कर सकते हो। तो अभी तो सेकेंड जैन को अभी टाइम है, तो अभी आप इसके लिए अप्लाई भी कर सकते हो बिकॉज इन्होंने ट्वेल्थ दिसंबर लास्ट डेट कह रखी है और अभी ज्वाइनिंग की डेट भी अभी सेकेंड जैन तक है, तो अभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। Are available for duration of two month, ठीक है। तो दो महीने की ड्यूरेशन की आपकी internship रहने वाली है। Have relevant skills and interest, तो स्किल एंड इंटरेस्ट होना चाहिए, कोई एक्सपीरियंस की बात इन्होंने नहीं कह रखी है, ठीक है। पर्क्स क्या मिलने वाले हैं आपको? सर्टिफिकेट मिलेगा, लेटर ऑफ रिकमेंडेशन मिलेगा, फॉर्मल ड्रेस कोड रहेगा, ठीक है। सो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है और स्टाइपेंड तो आपको मिलना ही है। मैंने ऊपर ही आपको दिखाई दिया कि ये फाइव थाउजेंड पर मंथ आपका स्टाइपेंड रहने वाला है। इमीडिएट हायरिंग है। पोजीशन की बात की जाए, नंबर ऑफ ओपनिंग तो टू है, ठीक है। लेकिन देखिए जब ये हर दो महीने पे internship ये कराते हैं तो हर दो महीने पे सपोज कि अभी अगर आप शॉर्ट लिस्ट नहीं हुए तो नेक्स्ट टाइम आप शॉर्ट लिस्ट हो सकते हो, ठीक है। सो आप इसमें अप्लाई कर दो, ज़रूरी नहीं कि इसमें दो अगर ओपनिंग दी है तो सिर्फ दो ही बच्चे कर सकते हैं, क्योंकि दो ही दो महीने की internship है तो कभी ना कभी आपका नंबर आ सकता है, ठीक है। तो फिलहाल इन्होंने दो दो ओपनिंग्स डाल दी है, लेकिन फिर भी आप अप्लाई कर दो, ये मत सोचो कि ओपनिंग दो ही है, ठीक है। सो, मैंने एक पोस्ट आपको ओपन करके दिखा दी है, बाकी आप जिस भी internship में इंटरेस्टेड हो या जिस भी जॉब में इंटरेस्टेड हो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसका अप्लाई लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज मैं ऐसे लेटेस्ट जॉब अपडेट्स प्रोवाइड करती रहती हूँ। Thanks for watching my channel, bye bye.